हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको कुर्ती की cutting karna बताऊंगी पेपर में। तो उसके लिए हमने देखिए एक पेपर ले लिया है। ये पेपर हमारा दो पेपर है, इसमें हमने रखे हैं। तो अब यहाँ पर ये देखिए दो पेपर है हमारे, क्योंकि दोनों पार्ट्स को हम एक साथ में cutting करेंगे। फ्रंट और बैक हम दोनों साथ में cutting करने वाले हैं यहाँ पर। तो जैसे कि आप लोग अगर सीख रहे हैं कुर्ती की cutting तो सबसे पहले आप पेपर में cutting सीखें। तो ये देखिए इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे और देखिए बंद साइड की तरफ हम गले का निशान लगाएंगे और खुली साइड में हम खुली साइड की तरफ हम आर्म होल रखेंगे। तो सबसे पहले हम शोल्डर का निशान लगाते हैं। तो शोल्डर देखिए हम यहाँ पर आप जो है जैसे कि हैवी साइज़ है तो सिक्स इंच लगाएंगे। ये पेपर हमारा छोटा है तो इसमें हम छोटी साइज़ की कुर्ती बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे साढ़े पाँच इंच पर मार्किंग कर ली है और उसके बाद में यहाँ से हम आर्म होल का निशान लगाएंगे। आर्म होल भी हम साढ़े पाँच इंच पर लगाएंगे। तो देखिए इसी जो मेथड मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ इसी मेथड से आप कपड़े में भी cutting करेंगे। तो जैसे छोटे साइज़ की कुर्ती आप सबसे पहले बनाना सीखेंगे। तो अब यहाँ पर हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो देखिए सबसे पहले तो आप गले का निशान लगा लेते हैं। तो गले की विड्थ हम दो दो इंच रखेंगे और, और उसके बाद में यहाँ पर गले की लंबाई हम अपने पसंद के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने चार इंच रखी है, जैसे कि छोटा गला बना रहे हैं तो चार इंच रख रहे हैं और आप बड़ा गला भी बना सकते हैं पाँच इंच या फिर छः इंच अपने पसंद के अकॉर्डिंग। तो अब यहाँ पर हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो देखिए चेस्ट आप जैसे कि बत्तीस साइज़ है तो उसका हमको चौथाई पार्ट लेना है, जैसे कि हम ब्लाउज़ में लेते हैं उसी तरीके से जितना भी आपका चेस्ट आ रहा है उसका आपको चौथाई ले लेना होगा।
हमारे कपड़ा गिर गए भाई हमारे।
बत्तीस है चौंतीस है जितना भी है आपको उसका चौथाई कर लेना है। और उसके बाद में तब यहाँ पर हम निशान इस तरीके से लगाएंगे। वन साइड से हमको देख लेना है कितना आ रहा है, जितना भी आपका चेस्ट है। तो अब उसमें उसके बाद में हम एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे, सिर्फ डेढ़ इंच लेंगे। तो अब यहाँ पर देखिए हम कमर का निशान लगाएंगे, बाद में लगाएंगे। तो सबसे पहले तो आर्म होल का निशान लगाएंगे। और देखिए आर्म होल का निशान ये तो हमारा बैक साइड का हो गया। तो देखिए यहाँ पर हाफ इंच हम अंदर के साइड से एक मार्किंग करेंगे। तो इसमें हम फ्रंट वाला आर्म होल लगाएंगे क्योंकि फ्रंट में झोल आ जाता है अगर हम इस तरीके से मार्किंग नहीं करेंगे। तो यहाँ से हमको इस तरीके से एक इंच पर निशान लगा करके गोलाई दे देना है।
तो और अब यहाँ पर हम निशान लगाएँगे कमर के लिए। तो कमर के लिए जो है सिक्स इंच पर मार्किंग करेंगे और हीप का निशान भी हम लगाएँगे। तेरह इंच पर हम यहाँ पर लगा रहे हैं। और जैसे कि बड़ी साइज़ की कुर्ती है तो उसमें आप पंद्रह या सोलह इंच तक ले सकते हैं, लेकिन cutting karne ka tarika आपका यही रहेगा। तो सिक्स इंच पर हम कमर का मार्किंग कर रहे हैं। और अब यहाँ पर देखिए हम निशान लगाएँगे जितना भी आपका जैसे कि कमर है उसका चौथाई आपको ले लेना है। जैसे कि यहाँ पर सेवन इंच है तो सेवन इंच पर मार्किंग करके आपको चेस्ट के निशान से इसको बाद में मिलाना होगा और बाहर वाले निशान को हम कुछ भी नहीं करेंगे। तो और आप देखिए यहाँ पर हिप का निशान लगाएँगे। जैसे कि नॉर्मली क्या होता है कि जितना चेस्ट होता है उतना ही कमर होता है नॉर्मली सूट में, और जैसे कि ज़्यादा है तो आप बढ़ा सकते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए हम मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से। तो और चेस्ट के निशान को कमर से, कमर को और हीप से, और उसके बाद में डेढ़ डेढ़ इंच पर मार्किंग कर लेना है हमें बाहर से, क्योंकि एक्स्ट्रा मार्जिन करना है। इसमें हम cutting करेंगे और अंदर वाले निशान से हम स्टिचिंग करेंगे। तो इस तरीके से मैं क्रॉस बना रही हूँ जिससे कि आपको पता चल जाए कि कौन सा हमारा हिप का निशान है और कौन सा कमर का। और फिर उसके बाद में इस तरीके से सीधी मार्किंग कर लेना है। ये हमारा दामन हो जाएगा। दामन हम उतना ही रखेंगे जितना है हमारा कमर। आपको एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेना है। फिर बाहर वाले निशान से हम इस तरीके से cutting कर लेंगे। और ये देखिए आर्मोल में भी हमें बाहर के साइड से cutting करना है। अब यहाँ पर हम गले की मार्किंग जो हमने की थी उसको cutting करेंगे और एक पार्ट हम निकाल लेंगे, पीछे वाला जैसे कि हम निकाल लेंगे यहाँ पर। और फ्रंट पार्ट में जो आर्मोल हमने निशान लगाया है उसको cutting कर लेना है आपको यहाँ पर। तो ये हो जाएगा हमारा फ्रंट वाला। और आप चाहें तो गले को भी, जैसे कि पीछे का गला आपको बड़ा करना है, आगे का इतना ही रखना है, तो अलग करके आप उसको cutting कर सकते हैं। दोनों एक साथ cutting करेंगे तो एक ही बराबर cutting करें हो जाएँगे। तो आपको अलग-अलग पार्ट करके ही गला अगर छोटा बड़ा करना है तो आप कर सकते हैं, बराबर रखना है तो साथ में करें। तो अब ये देखिए ये हमारा पार्ट हो गया सूट का और इसमें अब हम स्लीव स्लीव्स की cutting करेंगे। तो ये देखिए हम यहाँ पर ये जो छठा वाला पार्ट है यानी कि आर्मोल का, इसमें मार्किंग कर लेंगे जिससे कि ध्यान रहेगा कि ये हमें फ्रंट में रखना है। और इस तरीके से cutting करने से क्या होता है, हमारी बाजू में आर्मोल के साइड में झोल नहीं आता है। तो अब हम स्लीव्स की cutting करेंगे। तो देखिए देखिए ये मैंने पेपर ले लेना है, ये सिंगल पेपर को मैंने हाफ किया था। तो इस तरीके से फोल्ड करना है जैसे कि मैं यहाँ पे कर रही हूँ एक बार। और उसके बाद में आपको सेम इसी तरीके से कपड़े में भी cutting करना है जब भी आप cutting करें। तो ऐसे करके हम फोल्ड कर लेंगे। तो ये हमारा कपड़ा फोर लेयर में हो गया। और अब हम यहाँ पर मार्किंग करेंगे।
तो यहाँ पर देखिए स्लीव्स की लेंथ का मार्किंग करेंगे, जितना भी आपका स्लीव्स है उसमें से ये आपको डेढ़ इंच मार्किंग कर, प्लस करना है। तो यहाँ पर देखिए एट एट इंच पर हम बॉक्स बनाएँगे क्योंकि चेस्ट है एट इंच, जितना आपका चेस्ट है आप उतना ही ले लीजिए, सबसे इजी तरीका है ये। और अब यहाँ पर मार्किंग कर लीजिए, जैसे कि फोर इंच स्लीव्स है, डेढ़ इंच आपको प्लस कर लेना है, हाफ इंच शोल्डर का और एक इंच हमारा स्लीव्स की तुरपाई के लिए। तो अब ये देखिए पूरा हमारा नीचे और ऊपर दोनों साइड बराबर होना चाहिए। तो आर्मोल की गहराई अब यहाँ पर हम देंगे दो इंच पर, फिर ऊपर जैसे कि बंद साइड की तरफ से हमें आर्मोल का निशान लगाना है, ये आपको ध्यान रखना है। तो अब इस तरीके से हम यहाँ पर शेप दे देते हैं और दूसरी साइड से हम आस्तीन की चौड़ाई का मार्किंग करेंगे, जितना भी चौड़ाई है आपका। उसके बाद में डेढ़ से दो इंच आप एक्स्ट्रा मार्जिन ले करके नीचे वाले निशान से मिला देंगे। और अब यहाँ पर हम इस तरीके से अंदर की साइड में एक शेप लगाएंगे, क्योंकि हमें फ्रंट में ये रखना है। फ्रंट में क्या होता है कि झोल आता है, तो इसलिए आपको यहाँ पर छांटना है। तो पहले तो आप बाहर वाले निशान से cutting कर लें और बाद में ये दो लेयर को आपको उठाना है। ये हमारा फ्रंट में हो जाएगा। तो फ्रेंड इस तरीके से हम बहुत आसानी से सूट।